हेलो दोस्तों, मैं हूं अली जो कि अनअकैडमी पे एक वेरीफाइड एजुकेटर हूं। आप सभी का Haidari Study Point YouTube channel पे स्वागत करता हूं। सामान्य हिंदी के अपने इस कोर्स में आज हम लोग UPTET के लिए हिंदी के बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक समास पे आधारित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ उसकी व्याख्या भी करेंगे, जो कि पेश किया जा रहा है एम एम अली के ज़रिए। आप लोग मुझे अनअकैडमी पे फॉलो कर लें, हमारे YouTube channel Haidari Study Point को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सवाल पूछा जा रहा है, इस समास में अर्थ की दृष्टि से उत्तर पद प्रधान यानी कि दूसरा पद प्रधान और पहला पद गौण हो उसे कहते हैं। क्या उसको द्वंद्व समास कहते हैं, द्विगु समास कहते हैं, तत्पुरुष समास कहते हैं या फिर बहुव्रीहि समास कहते हैं। तो दोस्तों जिसमें दूसरा पद प्रधान हो और दोनों पदों के बीच में कारक चिन्ह छुपा हुआ हो उसे हम लोग तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे मैं कहूँ राजकुमार, तो राजकुमार का जब हम लोग विग्रह करेंगे तो क्या होगा, राजा का कुमार होगा, इसमें का छुपा हुआ है इसलिए राजकुमार तत्पुरुष समास हो जाएगा। इसी तरह धर्म ग्रंथ, इसका विग्रह होगा धर्म का ग्रंथ, इसमें भी का छुपा हुआ है तो धर्म ग्रंथ भी तत्पुरुष समास होगा। इसी तरह रचनाकार, यश प्राप्त, चिड़ीमार, ग्रामगत सभी तत्पुरुष समास के एग्जाम्पल्स होंगे। अगला सवाल यह है कि जिस समास में उत्तर पद प्रधान होने के साथ ही साथ पूर्व पद और उत्तर पद में विशेषण विशेष्य का संबंध भी होता है वो कौन सा समास होता है। यानी कि जिसमें दूसरा पद प्रधान हो और साथ ही साथ पहले पद और दूसरे पद में जो संबंध हो वो विशेषण और विशेष्य का हो तो वो कौन सा समास होता है। तो दोस्तों कर्मधारय समास होता है। कर्मधारय समास वो समास होता है जिस समस्त पद का उत्तर पद प्रधान हो यानी कि दूसरा पद प्रधान हो तथा पहला पद और दूसरे पद में उपमान उपमेय या फिर विशेषण विशेष्य का संबंध हो उसे हम लोग कर्मधारय समास कहते हैं। कर्मधारय समास की पहचान क्या है? तो दोस्तों जब हम लोग कर्मधारय समास को अलग करते हैं, विग्रह करते हैं, तो विग्रह करने पे दोनों पदों के बीच में है जो या फिर के समान आ जाता है। जैसे मैं कहूँ चरण कमल, इसका जब हम विग्रह करेंगे तो क्या होगा, कमल के समान चरण। तो देखा आपने विग्रह किया तो इसमें के समान आ गया, इसलिए चरण कमल क्या है, कर्मधारय समास है। चरण और कमल में जो संबंध है वो उपमान और उपमेय का। इसी तरह कनकलता, कमल नयन, प्राण प्रिय, चंद्रमुख, मृग नयन, देहलता, क्रोधाग्नि, लालमणि, नीलकंठ, महापुरुष, महादेव, अधमरा और परमानंद सभी क्या हैं? सभी कर्मधारय समास है, क्योंकि इसमें पहले पद और दूसरे पद में उपमेय, उपमान या फिर विशेषण विशेष्य का संबंध है। और जब हम लोग इनका विग्रह करते हैं तो इनमें के समान या फिर है जो बीच में आ जाता है। अगला सवाल यह है कि जिस समास में दोनों पद अप्रधान होते हैं वो कौन सा समास होता है? यानी कि न पहला पद प्रधान न दूसरा पद प्रधान, बल्कि तीसरा कोई पद प्रधान होता है, वो कौन सा समास होता है? तो दोस्तों वो बहुव्रीहि समास होता है। बहुव्रीहि समास के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा बता दूं कि जिस समास पद में कोई पद प्रधान नहीं होता, दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर इशारा करते हैं, उसे हम लोग बहुव्रीहि समास कहते हैं। जैसे मैं कहूँ नीलकंठ, इसका विग्रह क्या होगा? नीला है कंठ जिसका। अब किसका कंठ नीला होता है, किसकी गर्दन नीली होती है? तो शिव की गर्दन नीली होती है, इसलिए नीलकंठ है वो क्या है? बहुव्रीहि समास है, क्योंकि यहाँ पर दोनों पदों ने मिलकर एक तीसरे पद शिव का संकेत किया है, इसलिए ये क्या है? बहुव्रीहि समास है। इसी तरह लंबोदर, लंबोदर का विग्रह क्या होगा? लंबा है उदर जिसका, किसका उदर लंबा होता है? गणेश का, इसलिए लंबोदर क्या हो गया? ये हमारा हो गया बहुव्रीहि समास। इसी तरह दशानन, चक्रपाणि, महावीर, चतुर्भुज, प्रधानमंत्री, पंकज, अनहोनी, गिरिधर और पीताम्बर सभी क्या हैं? बहुव्रीहि समास है, क्योंकि जब हम लोग इनका जब हम लोग इसका विग्रह करते हैं तो दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर इशारा करते हैं, जो कि आपको कोष्टक में दिख रहे हैं। तो ये सभी क्या हैं? सभी बहुव्रीहि समास के एग्जाम्पल्स हैं। अगला सवाल यह है कि जिस समास पद में पहला पद संख्यावाची हो उस और उससे समुदाय का यानी कि एक ग्रुप का बोध हो, उसे क्या कहते हैं? दोस्तों जब कभी भी दोनों पदों में पहला पद एडजेक्टिव ऑफ नंबर आपको देखने को मिल जाए, आपको फौरन समझ लेना है कि वो द्विगु समास है। द्विगु समास के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए कि जिस समास पद का पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण हो वो द्विगु समास होता है। इसमें समूह या फिर समाहार का ज्ञान होता है, मैंने बताया उससे एक ग्रुप का पता चलता है। जैसे मैं कहूँ सप्त सिंधु, इसका विग्रह क्या होगा? सात सिंधियों का समूह। तो यहाँ पे देखा आपने सप्त सिंधु है, इसका विग्रह जो है वो सात सिंधुओं का समूह है, यानी कि इससे एक ग्रुप का पता चल रहा है, इसलिए सप्त सिंधु क्या हो जाएगा? द्विगु समास। इसी तरह दोपहर, त्रिलोक, चौराहा, नवरात्र, सप्तऋषि, पंचमढ़ी और सप्ताह सभी द्विगु समास के एग्जाम्पल्स हैं, क्योंकि जब हम लोग इसका विग्रह कर रहे हैं तो इसमें क्या हो जा रहा है, इसमें समूह का या फिर समाहार का पता चल रहा है और इन दोनों समस्त पदों में जो पहला पद है वो क्या है, सब में आपको संख्यावाचक विशेषण देखने को मिल रहा है। अगला सवाल है कि किस समास में दोनों के समानाधिकरण होने पर कर्मधारय समास होता है। तो दोस्तों जब हम लोग पहले पद और दूसरे पद का किसी भी समास में समान समानाधिकरण कर देते हैं तो वो अगर कर्मधारय समास बन जा रहा है तो वो समास जो है वो तत्पुरुष समास है। अगला सवाल है कि पाप पुण्य कौन सा समास है? तो दोस्तों पाप पुण्य जो है वो द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास क्या होता है मैं आपको बता दूं, द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं और दोनों क्या होते हैं, लगभग बराबर के होते हैं। जैसे मैं कहूँ पाप पुण्य, सुख चैन, रुपया पैसा, बहुत सारे इसके एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे। तो द्वंद्व समास क्या होता है आपने जान लिया। अब हम लोग बात करेंगे अगला जो है वो है नीलकंठ। नीलकंठ कौन सा समास है? तो मैंने अभी एग्जाम्पल में आपको बताया था, जब मैं आप बहुव्रीहि समास बता रहा था तो नीला है कंठ जिसका, यानी कि शिव का, तो यहाँ पे दोनों पद मिलकर शिव की तरफ संकेत कर रहे हैं, इसलिए नीलकंठ जो हो जाएगा वो हमारा बहुव्रीहि समास हो जाएगा। अगला सवाल है कि दो अन्य कौन सा समास है? पहला पद इसमें जो है वो संख्या विशेषण है, दो है, इसलिए हमारा दो अन्य क्या हो जाएगा, द्विगु समास हो जाएगा। अगला सवाल है कि वह हमेशा नहाया धोया रहता है, रेखांकित पद में कौन सा समास है? तो दोस्तों नहाया धोया दोनों क्या है, लगभग बराबर है, दोनों प्रधान है, इसलिए नहाया धोया जो शब्द है वो हमारा द्वंद्व समास हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने डिस्कस किया समास पे आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि UPTET के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कि हमारी मेहनत कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, फैला दीजिए। हर एक सी टेट, UPTET या फिर किसी भी राज्य के शिक्षक पात्रता परीक्षा का विद्यार्थी हो उस तक ये वीडियो पहुंच जानी चाहिए।